Hello friends, welcome my YouTube channel. आप लोग देख रहे हो masterchef और आज का अपना रेसिपी है fish tikka, barbecue fish tikka. हम लोग बहुत ही इजी तरीके से आप लोगों को सिखाएंगे आप लोग घर पर कैसे बना सकते हो BBQ fish tikka. और हम लोग इसको ग्रिल पर बनाएंगे और साथ ही साथ में हम लोग Fish का कटिंग करने भी मैं सिखाऊंगा आपको, और Fish को कैसे मैरिनेट करते हैं वो भी सिखाऊंगा। अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा देना, जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग लेंगे किंग Fish. Fish टिक्के के लिए हमको किंग Fish का इस्तेमाल करेंगे, बोनलेस। और सबसे पहले आपने देखना कि इसमें कहीं कांटा तो नहीं है। अगर कांटा है तो उसको आपने निकाल लेना, क्योंकि बोनलेस Fish में कांटा नहीं होना चाहिए, बिल्कुल भी एक भी कांटा नहीं होना चाहिए। तो आपने उसको अच्छे से चेक कर लेना है और कांटा निकाल देना है। और फिर इसको एक शेप में आपने काट लेना है। और आपको आप देख पा रहे हो ये जो स्किन है इसको भी मैं स्किन को निकाल दूंगा, क्योंकि स्किन अगर होएगा तो आपका जो फिश टिक्का है ना वो टाइट हो जाएगा। वो चीज़ का आपने ध्यान देना है। तो स्किन आपने निकाल लेना है और फिर इसको एक शेप में काट लेना है। तो मैं इसको फटाफट काट लेता हूँ। और जो इसका पीस है ना, आप, आप अगर घर पे बना रहे हो तो अपने हिसाब से छोटा या बड़ा कर सकते हो। अगर आप restaurant में बना रहे हो तो जैसे कि नॉर्मली चिकन का पीस होता है उसी साइज़ का आपने रखना है। और एक किलो में चार से साढ़े चार पोर्शन निकलता है Fish. ये इन्फॉर्मेशन के लिए बता रहा हूँ। आप अगर घर पे बना रहे हो तो आप पाँच भी पोर्शन निकाल सकते हो। Restaurant में चार, चार प्लस बहुत मुश्किल से होता है, तो चार पोर्शन का हिसाब होता है। तो इसी हिसाब से आप इन्फॉर्मेशन के लिए, ठीक है, एक किलो में। तो मैं इसको काट लेता हूँ फटाफट। वही नॉर्मली पीस जैसे चिकन टिक्के का पीस होता है ना नॉर्मली, वैसे ही काटना है, क्योंकि इसको हम लोग पकाएंगे तो थोड़ा साइज भी इसका छोटा हो जाता है पीस का। तो आप लोग देख सकते हो ये जो स्किन है ना, इसको निकालना बहुत ज़रूरी होता है, तो इसको आपने निकाल लेना है। और कांटा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि कांटे का इसका कंप्लेन होता है कि ये Fish में कांटा है, क्योंकि वो बोनलेस में कांटा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, एक भी कांटा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो मैं इसको काट लेता हूँ फटाफट। आप लोग देख सकते हो जो मेरा Fish था मैंने काट के हमारा रेडी हो चुका है। और अब मैं पीस दिखाता हूँ, पीस किस साइड का, इस साइज़ का आपने पीस लेना है, देख सकते हो आप। और छोटा बड़ा आप कर सकते हो, कोई मसला नहीं। आपको बड़ा पीस चाहिए तो बड़ा कर सकते हो, छोटा पीस चाहिए तो छोटा पीस कर सकते हो। तो अब सबसे पहले हम लोग इसको मैरिनेट करेंगे। मैरिनेट करने के लिए हमको chilli paste, garlic ginger paste और नींबू। तो ये जो ग्रीन चिली है लेकिन रेड हो चुका है ये, तो इसी से हम मैरिनेट करेंगे। उसके बाद डालेंगे इसमें गार्लिक जिंजर पेस्ट और रेड चिली। आप ये ग्रीन चिली पेस्ट आपने थोड़ा सा डालना है और दो से तीन पीस डालना अपने नींबू, क्योंकि ग्रीन चिल्ली नहीं मिल रहा है तो आजकल रेड ही आ रहा है। ये भी कच्चे मिर्ची है। उसके बाद हम लोगों ने डाला इसमें नमक, वाइट पेपर और ब्लैक पेपर। अगर आपके पास वाइट पेपर नहीं है और ब्लैक पेपर भी नहीं है तो सिर्फ नमक ही डाल के आप इसमें ऐड कर सकते हो। तो इसको मिला लेना आपने और नींबू डाल देना इसमें दो तीन पीस। और इसको मिलाने के बाद कम से कम दस मिनट आपने इसको ऐसे ही रख देना ढक के, ठीक है। तो अब हम लोग बनाएंगे मसाला। मसाले के लिए हम लोगों ने दही को इस तरीके से सूती कपड़ा लेना आपने और उससे पानी निकाल देना इसने। करीबन इस तरीके से आपने पंद्रह से बीस मिनट रखोगे तो अच्छे से पानी निकल जाएगा। ये आप लोग देख सकते हो इस तरीके से, क्योंकि एकदम ठीक हो जाएगा इसमें आपका दही योगर्ट।
तो ये हमारा दही, नींबू, वही चिल्ली पेस्ट और गार्लिक जिंजर पेस्ट। तो सबसे पहले ऐड करेंगे इसमें दही, करीबन तीन से चार चम्मच, क्योंकि मैं एक एक ही पोर्शन बना रहा हूँ। अगर आप ज़्यादा बना रहे हो तो ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। हाफ़ स्पून करेंगे गार्लिक जिंजर पेस्ट और चिल्ली जितना भी आपको स्पाइसी है उसी हिसाब से, जितना भी आप स्पाइसी खाते हो उसी हिसाब से आपने कम या ज़्यादा कर देना। मसाले में ऐड करेंगे सॉल्ट स्वाद अनुसार, half spoon red chilli powder, धनिया पाउडर हाफ़ स्पून, जीरा पाउडर हाफ़ स्पून, थोड़ा सा डालूँगा मैं इसमें चाट मसाला, हाफ़ स्पून से कम रखूँगा इसमें मैं चाट मसाला, और बहुत थोड़ा सा इसमें ऐड करूँगा किया मैंने गरम मसाला। और उसके बाद में इसमें ऐड करूँगा फूड कलर। अगर आप घर पर बना रहे तो इसको स्किप भी कर सकते हो, अगर आप यूज़ करना चाहो तो यूज़ भी कर सकते हो, क्योंकि कलर दिखता है तो बहुत अच्छा लगता है। और उसके बाद तीन चम्मच मैंने इसमें ऐड करा ऑयल और दो से तीन पीस मैंने काट के नींबू ऐड करा, यानी कि एक अखा एक आखा नींबू लेना, उसका तीन पीस करना और अपने फ्रेश नींबू इसमें ऐड कर देना, ठीक है। और उसके बाद आपने इस तरीके से इसको मिला देना है। आप लोग देख सकते हो जो हमारा मसाला, वो मसाला जो है रेडी हो चुका। अब इसमें हम लोगों ने जो फ़िश मैरिनेट किया था उस फ़िश को हम लोगों ने इसमें मिला देना है इस तरीके से, ये आप लोग देख सकते हो। तो मैं इस सिर्फ छः पीस मिलाऊंगा क्योंकि मेरे को इसमें सिर्फ दो ही स्टिक लगाना है, एक पोर्शन में छः पीस ही जाता है हमारा, तो आप छः आठ पीस यूज़ कर सकते हो। तो सिर्फ मैं वीडियो बनाने के लिए आपको दिखा रहा हूँ और साथ में इसीलिए बता रहा हूँ कि कितना पीस जाता है। एक पोर्शन में छः पीस जाता है। जो शेफ़ लोग देख रहे हैं या जो restaurant में काम करते हैं उनकी इन्फॉर्मेशन के लिए मैं ये सारी चीज़ें भी बताता रहता हूँ। तो आप इसको करके आपने पंद्रह मिनट वेट करना और पंद्रह मिनट बाद आपने इस तरीके से स्टिक में लगा लेना इसको। अगर आप तंदूर में बना रहे हो तो तंदूर तो बड़ा होता है तो बड़ी स्टिक होती है, और मैं जो इसको इसको ग्रिल में बनाऊँगा और मैं एक में तीन से चार पीस ही लगाऊँगा, उससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं लगाऊँगा क्योंकि मुझे थोड़ा सा गैप चाहिए। और इस तरीके से आपने इसको लगा लेना है, एकदम टाइट करके लगाना है जिस जिससे कि ये घूमे ना बिल्कुल भी, क्योंकि क्या होता है ना ये सॉफ्ट होता है तो घूम जाता है। तो एकदम टाइट करके आपने लगा लेना और फिर इसको ग्रिल पर रख देना। और जितने भी ये फ़िश के हरियाली फ़िश है, BBQ fish tikka है, इसका सबका रेसिपी यूट्यूब पर आएगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन को ऑन रखें, जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और जैसे कि आप जब आपका जो फ़िश का जो आपका जो फिश टिक्का है जब आपका हाफ डाउन हो जाए तो आपने ऑयल और बटर को थोड़ा ऑयल लेना, थोड़ा बटर लेना, उसको मिक्स कर लेना है और फिर इसको लगा देना आपने इस तरीके से। उससे क्या होगा ना, आपका जो फ़िश है, फिश टिक्का है वो सॉफ्ट रहेगा, वो बिल्कुल भी टाइट नहीं होगा और एक शाइनिंग भी आता है साथ में, ठीक है। तो आपने इसको लगा लेना है। हाफ डाउन होने के बाद हाथों हाथ नहीं लगाना, नहीं आपके ब्रश जो होता है ना उस पर मसाला चिपक जाएगा। वेट करना आपने हाफ डाउन होने का, जब तक हाफ डाउन ना हो आपका फिश टिक्का जब तक आपने नहीं लगाना है। कोई सा भी कबाब होता है या फ़िश का हो या चिकन का हो, तो जब तक उस पर नहीं लगता जब तक कि वो हाफ डाउन ना हो जाए। हाफ डाउन होने के बाद लगाना और एक बार उसको जब पिकअप कराते हैं जब लगाना है लास्ट में एकदम।
दो बार ऑयल लगाना आपने और ऑयल में थोड़ा सा बटर मिक्स कर लेना जिससे कि अच्छा सा टेस्ट आ जाए आपका। तो मैं और घुमाते रहना आपने, आप लोग देख सकते हो हमारा जो फिश टिक्का है वो रेडी हो चुका है। और मैंने एक बार स्टार्टिंग में लगाया था और एक बार अभी, और मेरा एक फिश टिक्का गिर भी चुका है क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट होता है तो इसको बहुत ध्यान से पकाना पड़ता है, इस चीज़ का अपने ध्यान देना। और हम अभी इसको पिकअप कराएंगे, आप इसको निकाल के भी पिकअप करा सकते हैं restaurant में, अगर घर पे तो स्टिक के साथ में पिकअप कराए, वो जो खाएंगे गेस्ट तो वो निकाले खुद, तो बहुत ही अच्छा लगता है। और कमेंट करके ज़रूर बताना कि कैसी लगी आपको रेसिपी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज़ नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much.